हेलो दोस्तों मैं हूँ दानिश अंसारी डियेसोवन से हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है जैसे ब्रेट, बंट पाऊ, पेटी, फूल चे, पीज़ा बेस, रस्ट तोस खारी बटर जितनी भी बेकरी के आइटम है वह सब इसीं हुझ इसके साथ में जो लगता है वो स्पाइरल मिक्सर लगता है है डो लगते हैं इसकी किनारी की हाइठ होती है 1 इंची की ट्रे होती है इसमें आप पीजा कर सकते हैं रस की सुकाई के लिए यह वाली ट्रे लगती है इस ट्रे का साइज होता है वो 13 अठारा हिंच होता है इसमें One Time में 42 ट्रे एक इंची किनारकी आती है और यह वाली आती है दोस्तों कि इसमें बात करें दोस्तों सबसे चोटे सेटप के बारे में तो सबसे चोटा सेटप लगता है इसमें अठेरा ट्रे का उवन होता है जब सकते हैं उसके उपर आता है 24 शहतिस ट्रे जैसे यह 42 रीज डिलिए कर अगर आपको परडे का काम का काम आपको करना परडे में तो आप उसमें यह ओं एक त्रेका रखेंगे और आप उसमें 500-700 kg माल नहीं दिंगा अगर तो उसका काम कर सकते हैं अगर आपको शुरुभात केस आप से सेट आप डालना बेकरी नहीं वेकरी नहीं बेकरी श्टाट करना चाहरे हैं शुरुमे तो आप उसमें ट्रवच ट्रेका वबन लगाएं या 24 ट्रेकर लगाएं अगर आपको कॉंटर सेल पे अपना काम करना है अगर सप्लायर को माल देना या आप ज्यादा काम करना चाहते हैं तो आप उसमें शुरुबात में हमारा नंबर है 9717 33 1608 आप हमें पॉटक्स ने बताया दोस्तों इस्पाइब्स के बारे में यह हमारा पचास कलो का इस्पाइरल मिकसर है इसमें सूखी मैदा एक बार में पचास किलो डलती है पानी अलग होता जो इसमें डलते हैं रो मेटरियल वह लग होता है जिसे इच डलती है खमीरे में, चीनी है, नमके, वो सब चीज़ अलग होती है, इसमें सूखी मैदा वन टाइम में 50 kg एक बार ही मायगा, टोटल केपिसिटी इसके हो जाती है, डोगी वो हो जाती है, 80 kg, वन टाइम में, एक बार में मिक्स करता है, सूखी मैदा होती है, इसमें 50 kg, इसमें हम यह ऑटोमेटिक हमारा होता है, सिलो फास्ट, दो स्पीट पर यह चलता है, सिलो पे आप चला सकते हैं, जितने आप टाइम सेट करेंगे, इसमें इसमें इसलो पे चलेगा, और उसके बाद यह फास्ट पर आटोमेटिक आजाएगा, यह थ्री फेस का होता है, सब्सक्राइब सट्राइब नहीं मिलेंगे इस पर तभी ये मशीन चालू होगी ऐसा नहीं के फेस गायब हो गया तो मशीन चली रही है और मोटर हमने बताया बेकरी सेट अप के बारे में बर्गर के बारे में तो यहां पर यह खमीरे का इटम टेविल पर डला हुआ है और यह मिस्त्री साब हमारे पेड इसमें बर्गर कितने आएंगे बारा बारा पीस इसमें एक ट्रे में आते हैं इसके साथ नहीं यह हमने जो मिक्स करते हैं बर्गर के लिए मैं दैर पानी के साथ में अच्छा तेल चीनी इस्ट पुलानी के लिए जो होती है वो इस्ट होती है तेल होता है चीनी होती है और कर दीए चीनी का यूज़ करते हैं जो ड़ता है उसमें नमक कम रहता है उसके रिस्क्री तो हमस्वाट से बिन तो मिया बनाए मिऒंए बनाते हैー के इतने बैकरिके लिखाए तो यह बर भाला सी चैरिन्ची का यह बर्गर होता है और यह बेकरी का नाम है यहां पर किंग पेकरी यह त्यर्लोगफुतुरी में दिल्ली के देखा होगा इसमें चलती है महाराष्ट में ज्यादा चलता है। यहोता है बरगर बरगर तो आली इंडियम सबस्टी इस ऐख कर सकते हैं टो आपको अगर सेट अपने सबस्टेक्ट में यहां पर सिर्फ बरगर पाव है और पिज शर् carta और अस्टा में एस अधा